प्यारे बच्चों, यदि आप लोग भी क्लास ट्वेल्थ का फाइनल एग्जाम 2025 में देने जा रहे हो तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर प्यारे बच्चों आप लोगों का भी सपना है क्लास ट्वेल्थ में 450 प्लस मार्क्स लाना या फिर टॉपर बनना, तो बिल्कुल आप लोग बन सकते हो। इस वीडियो को कंटिन्यू देखना, क्योंकि प्यारे बच्चों अभी के इस वीडियो में हम लोग हिंदी का चैप्टर नंबर तीन को करने वाले हैं, क्योंकि इससे पहले हमने जो है ना हिंदी का चैप्टर वन एंड टू को देख लिया था। और प्यारे बच्चों इस वीडियो में हम लोग इंट्रोडक्शन से लेकर के इसका जो सारांश होता है, जो कि पाँच नंबर में पूछा जाता है, उसको भी करेंगे। साथ में इसमें प्यारे बच्चों जो भी पाँच नंबर में प्रश्न पूछा जाता है उन सभी प्रश्नों को भी हम लोग करने वाले। इसके बाद जो है ना प्यारे बच्चों हम लोग सारे ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को करेंगे, यानी कि इसी वीडियो में संपूर्ण क्रांति जो आपका चैप्टर है वो पूरा का पूरा समाप्त हो जाएगा और बोर्ड एग्जाम में इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएगा। तो प्यारे बच्चों मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा क्योंकि पीछे का क्लास काफ़ी लंबा हो जाता है, इसलिए हम लोग फटाफट से चलते हैं। सबसे पहले देखिए ये है आपका संपूर्ण क्रांति, और संपूर्ण क्रांति का लेखक कौन है तो ये है जयप्रकाश नारायण। आप इनका एक बार फोटो भी देख सकते हैं, ये है जयप्रकाश नारायण। अब चलिए संपूर्ण क्रांति का लेखक कौन है, जयप्रकाश नारायण, याद रखिएगा। इनका जन्म कब हुआ था, एक ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो को, और निधन इनका यानी कि मृत्यु कब हुआ था तो आठ अक्टूबर उन्नीस सौ जो है ना उनासी ईस्वी को, ठीक है। उसके बाद देखिए इनका जन्म स्थान कहाँ पर है तो सीताब दियारा गांव, जो कि उत्तर प्रदेश के बलिया जिला में पड़ता है। बलिया जिला उत्तर प्रदेश का बलिया में पड़ता है और बिहार का सारण जिला में पहले पड़ता था, ठीक है, समझ लीजिए थोड़ा सा। देखिए इनका गांव का नाम डायरेक्ट क्या है तो गांव का नाम है सी जो ना सीताब दियारा। और देखिए इनका उत्तर प्रदेश में अभी के टाइम में बलिया पड़ता है, उत्तर प्रदेश में तो बलिया जिला में पड़ता है उत्तर प्रदेश, और ठीक है अभी के टाइम में। और बिहार की बात कही जाए तो बिहार में जो पड़ता है चंपारण जो ना सारण जिला में। तो इस प्रकार से दोनों को ध्यान रखना। अगर आपसे पूछा जाए उत्तर प्रदेश में किस जो ना इस प्रकार से पूछेगा जयप्रकाश नारायण का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिला में, तो बलिया में। अगर आपसे पूछा जाए जयप्रकाश नारायण का बिहार में किस जिला में जन्म हुआ तो आपको याद रखना है सारण जिला। तो इस प्रकार से डाउट को क्लियर रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनके माता जी का नाम आप लोग याद रखिएगा, माता माता जी का नाम जो था वो था जो ना फूल रानी, और पिता माता का नाम था फूल रानी और पिता का नाम था कौन, तो जो ना हरसूल दयाल, ठीक है, हरसूल दयाल। तो ये आपको ध्यान रखना। इसके आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, इसके आगे आप लोग थोड़ा सा समझना। देखिए इनका शिक्षा यानी कि इनका शिक्षा क्या हो तो आरंभिक शिक्षा यानी कि जो घर पे पढ़ाई होती है कक्षा एक से लेकर के एट क्लास तक या फिर फाइव तक, इस प्रकार की जो पढ़ाई हुई इनका घर पर ही हुआ था। आगे की शिक्षा के लिए यह पटना चले गए थे, आगे की शिक्षा के लिए पटना गए, जहां से कॉलेजिएट किए। कॉलेजिएट का मतलब क्या हो जाता है कि ट्वेल्थ तक के, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, देखिए उसके बाद देखिए उन्नीस सौ जो ना बाईस में शिक्षा प्राप्ति के लिए अमेरिका चले गए थे। उन्नीस सौ बाईस में कहाँ चले गए थे, अमेरिका चले गए थे शिक्षा प्राप्ति के लिए। इनकी देखिए माँ की अवस्था के कारण जो ना पी जो ना पी एच यानी कि क्या है प्यारे बच्चों P H D P H D P H D जो है ना ही कर पाए, मतलब माँ की स्थिति काफ़ी खराब थी, इसलिए इन्होंने क्या किया, सिर्फ P H D P H D ही तक पढ़ पाए, ठीक है, इतना तक इनका पढ़ाई हुआ। चलिए राजनीतिक जीवन जानते हैं, राजनीतिक यानी कि जो राजनीतिक होता है चुनाव वगैरह, उसमें देखिए उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस में शामिल हो गए। ये उन्नीस सौ उनतीस में जो जयप्रकाश नारायण उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए थे। उन्नीस सौ बत्तीस में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जेल भी गए थे। याद रखिएगा ये जो जयप्रकाश नारायण है, इन्होंने 1932 में क्या हुआ, सविनय अवज्ञा आंदोलन जो हुआ था, इस कारण से उन्होंने इनको जेल में भी डाला गया था। देखिए जेल से निकलकर कांग्रेस जो ना सोशलिस्ट पार्टी का गठन हुआ था। ये जैसे ही जयप्रकाश नारायण जो है जेल से क्या हुए थे, निकले थे, तो सो जो ना सोशलिस्ट नामक पार्टी का इन्होंने गठन किया। उन्नीस सौ चौवन में जो ना विनोबा भावे के सर्वोदय जो ना सर्वोदय आंदोलन से जुड़े थे। याद रखिएगा ये जो है क्या हुआ, भावे जो ना उन्नीस सौ चौवन में क्या किए, विनोबा भावे के सर्वोदय आंदोलन से जुड़े थे। उसके बाद उन्नीस सौ चौहत्तर में छात्र आंदोलन का नेतृत्व भी इन्होंने आपातकाल के दौरान जेल गए थे। आपको पता ना, अच्छा, आ, बोला जाता है कि बताइए जो ना छात्र आंदोलन का अध्यक्ष कौन था, तो जयप्रकाश नारायण, आप लोग पढ़ते हैं ना प्यारे बच्चों, ठीक है, तो यही थे जयप्रकाश नारायण। इन्होंने आपातकाल के दौरान इनको जेल भी जाना करा। इनके मार्गदर्शन में जनता पार्टी का गठन हुआ, इनके मार्गदर्शन में ही जनता पार्टी का गठन भी हुआ था, ठीक है, भारतीय जनता पार्टी का गठन हुआ। चलिए आगे बढ़ते कृत्य इन्होंने क्या क्या लिखा है, तो ये देखिएगा रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडिया पॉलिटी इन्होंने लिखा है, रिकंस्ट्रक्शन ऑफ इंडिया जो है ना इंडियन पॉलिटी को इन्होंने लिखा है। आगे बढ़ते हैं, इनका इनको सम्मान क्या मिला, तो उन्नीस सौ पैंसठ में समाज सेवा के लिए जो है ना मैगसेसे सम्मान इनको मिला था। उन्नीस सौ पैंसठ में इन्होंने समाज में सेवा का, इसलिए इनको जो है ना मैगसेसे नामक एक जो है ना सम्मान मिला। उन्नीस सौ अड़तीस में भारत रत्न भी मिला। उन्नीस सौ आपसे पूछा जाएगा जयप्रकाश नारायण को कब जो है ना भारत रत्न मिला था, तो उन्नीस सौ अंठानवे में, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अभी आपका इंट्रोडक्शन पूरा का पूरा समाप्त हो गया। हम थोड़ा फास्ट कर रहे हैं प्यारे बच्चों, क्योंकि ज्यादा टाइम आपका नहीं लेना चाहता। अब चलिए यहाँ पर बढ़ते हैं सारांश की ओर। तो सारांश ये आपका पांच नंबर में पूछा जाता है, ये कर लोगे तो बिल्कुल आपका कंप्लीट हो जाएगा। चलिए सारांश फटाफट देखिए, लिखना होता है कि प्रस्तुत पाठ में लोकनायक जयप्रकाश नारायण द्वारा लिखा जो ना दिया गया ऐतिहासिक भाषण एक अंश है, जिसे उन्होंने जो उन्होंने पांच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को पटना के गांधी मैदान में दिया था। संपूर्ण क्रांति स्वतंत्र पुस्तिका के रूप में जो ना जनमुक्ति पटना से प्रकाशित है। भाषण को सुनने के लिए लाखों की संख्या में लोग पूरे जो ना प्रदेश से आए थे, जिसमें युवाओं का युवाओं का जो ना बोलबाल था। नारायण जी कहते हैं कि अगर दिनकर जी और जो ना राम वृक्ष जी होते तो उनकी जो उन उनकी कविता भारत के जो है ना नवनिर्माण के लिए जो है ना क्रांतिकार करती, लेकिन वो आज हमारे बीच में नहीं है। लेकिन वो आज हमारे बीच में क्या है, नहीं है, ध्यान रखिएगा, वो हमारे बीच में नहीं है। उसके बाद जयप्रकाश नारायण जी फिर कहते हैं कि ये जो है ना जिम्मेदारी मैंने मा जो ना मांगा मा, मांगा, मांग के आ, न, आ, मांग के नहीं लिया, मुझे जिम्मेवारी युवा पीढ़ी के द्वारा सौंपी गई है। ठीक है, वे कहते हैं कि मैं ना मैं नाम का नेता नहीं बनूंगा, मैं सबकी बात सुनूंगा, लेकिन अंतिम फैसला मेरा ही होगा। ये जयप्रकाश नारायण जी का कहना था। इसके आगे देखिएगा, लेखक ने अपने परिवार की गरीबी के बावजूद अमेरिका में अपने बल जो ना बूते पर पढ़ाई की तथा वापस आकर कांग्रेस में शामिल हो गए। जयप्रकाश जो है जयप्रकाश बाबू से मिले, जयप्रकाश जब अपने पिताजी से मिले तो बहुत सारे नेता आए और सबने जो ना एक तरफ हो एक तरफ उन्हें लोकतंत्र की शिक्षा दी तो दूसरी तरफ जो ना लोगों के जुलूस को रोका गया। लेखक कहते हैं कि ऐसे लोगों को शर्म नहीं आती जो एक तरफ लोकतंत्र की बात करते हैं और दूसरी तरफ लोकतंत्र में को जो है ना अपने पहलों से कुचलते हैं। ये जयप्रकाश नारायण जी का कहना था। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, आगे आप लोग देखेंगे तो लेखक के जो है ना कुछ मित्र उनका इंदिरा जी का मेल जो है ना मिलाप करवाना चाहते थे। लेखक कहते हैं कि मेरा इंदिरा जी से यानी कि इंदिरा गांधी जो थी, इंदिरा गांधी से व्यक्तित्व झगड़ा नहीं है, बल्कि इनके जो है ना बल्कि उनकी गलती जो है ना गलत नीतियों से मेरा झगड़ा है। लेखक ने कई बार बाप, बापू और नेहरू यानी कि गांधी जी और नेहरू पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को भी आलोचना की। लेखक कहते हैं कि आज राज, राजनीति में भ्रष्टाचार बढ़ा है, जिसका प्रमुख कारण चुनाव के बाद अपने ही प्रतिनिधियों पर जनता को जनता का कोई अंकुश नहीं होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके आगे देखिए, फिर लेखक के अनुसार अन्य देशों में प्रेस एवं तथा पत्रिका प्रतिनिधियों पर अंकुश लगाती है, लेकिन हमारे देश में इसका बड़ा अभाव है। जयप्रकाश नारायण जी का, का ये भाषण जो ना मंत्र मुग्ध मुग्ध करने वाला है। तो ये था प्यारे बच्चों आपका सारांश, जो कि सीधे आपसे प्यारे बच्चों जो है ना कितना नंबर में, तो पाँच नंबर में ये पूछा जाता है। देखिए पाँच नंबर कंप्लीट हो चुका, इंट्रोडक्शन कंप्लीट हो चुका। अगर ये प्रश्न पूछ दिया जाए तो प्यारे बच्चों और इंट्रोडक्शन से कुछ क्वेश्चन आ जाए तो आपका मान लो सात नंबर तो यहीं से कंप्लीट होगा, क्योंकि इसी टाइप का आता है। चलिए अब जो क्वेश्चन बनता है वो हम लोग फटाफट से देखते हैं, ठीक है। चलिए ये भी पाँच नंबर या फिर दो नंबर में ही सारे प्रश्न पूछा जाएगा, तो आपको देख लेना है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन है, आंदोलन के नेतृत्व में नेतृत्व के संबंधों में जयप्रकाश नारायण के क्या विचार थे, आंदोलन का नेतृत्व किस पर किस शर्त पर स्वीकार जो ना करते। तो चलिए उत्तर हो जाएगा कि आंदोलन का आंदोलन के नेतृत्व के संबंध में जयप्रकाश नारायण जी का यही विचार था कि नई पीढ़ियां ही देश की भविष्य है, अर्थात तो देश का भविष्य नई पीढ़ी के हाथ में है। वे नई पीढ़ियों से बार बार कहते हैं कि नई पीढ़ी के अंतर शक्ति जवानी है, आप नेता बनने योग्य हैं, हमारे साथ जो ना अनवरत हो रहे अन्याय। इसके आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, अन्यायों एवं भ्रष्टाचारों आदि को रोकना होगा और इसके लिए हमें जो है ना आगे आना होगा। आगे जब देश में आपातकाल लागू हुआ तो राज जो ना जनतांत्रिक अधिकारों का जो ना क्रूरतापूर्वक दमन किया गया, किया जाने लगा, तब समूचे समूचे देश के छात्रों एवं युवाओं का आक्रोश फूटा, फूट पड़ा, ठीक है, फूटा पड़ा। छात्रों और युवाओं के जो ना अनुरोध पर बुढ़ापा जो ना बुढ़ापा और बीमारी के बावजूद जयप्रकाश नारायण ने आंदोलन का नेतृत्व स्वीकार किया, लेकिन उनका ये शर्त था कि मेरे पास जितना समय होगा उतना ही आ, हम जो है ना आप सब की बातों को सुनेंगे, समझेंगे और फैसला मेरा होगा। ये फैसला आपको और संघर्ष समितियों को मानना ही होगा। इस प्रकार से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे जो पूछा जाएगा क्वेश्चन आप देखेंगे तो पूछा जाएगा जयप्रकाश नारायण के छात्र जीवन और अमेरिका प्रवास का परिचय। तो उत्तर लिखना है जयप्रकाश नारायण का छात्र जीवन बहुत ही संघर्षशील रहा। वे विज्ञान के छात्र थे। वे ये कुछ दिन जो ना फूलदेव बाबू के साथ जो ना लेबोरेटरी में रहे। बिहार विद्यापीठ से ये जो है ना I S यानी कि I S C I S C प्यारे बच्चों देखिएगा एक सेकंड देखिएगा, I S C यानी कि साइंस सब्जेक्ट की जो ना परीक्षा पास किए थे। इसके आगे देखिएगा प्यारे बच्चों, वे जो ना स्वामी सतदेव के भाषण सुने थे कि अमेरिका में मज, जो ना मजदूरी करके लड़के पढ़ सकते हैं, तो वे अमेरिका गए। वहाँ के जो ना वहाँ वे बागानों में यानी कि बगीचा जो होता था काम किए, कारखाने में काम किए, जहाँ जानवर मारे जाते थे वो जो ना उन कारखानों में भी उन्होंने काम किया। जब छुट्टी मिलती थी तो काम करके इतना तो ज़रूर कमा लेते थे कि कुछ खाने के लिए जो ना इंतजाम हो जाता था, कुछ कपड़े भी खरीद लेते थे और कुछ पैसे फीस के लिए जो है ना काम आते थे। तो इस प्रकार से वो कमाते थे। आगे बढ़ते हैं और बाकी हर दिन एक घंटा जो ना रेस्ट जो ना रेस्टोरेंट और होटल में बर्तन धोने का या वेटर का काम करते थे ताकि शाम का भोजन मिल जाए। घर में एक चारपाई थी जिस पर जयप्रकाश जी और एक अमेरिकन लड़का रहता था। वे दोनों एक साथ ही जो ना रजाई में सोते थे। जो ना इतवार के दिन यानी कि संडे के दिन जो है ना या कुछ ऑफ टाइम में होटल के काम को छोड़ करके, ठीक है ना, छोड़ करके जूते साफ करने का भी काम करते थे। इस प्रकार इतनी संघर्ष और गरीबी से हुए जो है ना वे क्या किए प्यारे बच्चों, बीए पास किए, उन्होंने बीए पास किया जो कि ग्रेजुएशन होता है, उन्होंने बीए पास किया। आ, ये बात तो सही है कि मेहनत लंग आती है। छात्रवृत्ति मिलने के बाद वे जो है ना डिपार्टमेंट का असिस्टेंट बन गए और फिर जो ना प्यारे बच्चों टयू टयू जो ना टयू तो रियल क्लास लेने लगे, ठीक है। तो इस प्रकार से ये करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोग देखेंगे तो प्यारे बच्चों तीन नंबर क्वेश्चन बोला जाएगा कि जयप्रकाश नारायण कम्युनिस्ट पार्टी में क्यों शामिल नहीं हुए, ठीक है। तो बिल्कुल उत्तर होगा कि ये नेता सत्य जो ना सत्य सत्य ये नेता, ये तो सत्य जो ना ये तो बात सत्य है कि जयप्रकाश नारायण जी जब अमेरिका में थे तो वे घोर कम्युनिस्ट जो ना कम्युनिस्ट थे, वे अर्थात वे जो ना मार्क्सवादी थे, वे भारत वे भारत लौट लौटे तो भी घोर मार्क्सवादी थे, किंतु वे कांग्रेस में दाखिल हुए, वे कम्युनिस्ट पार्टी में इसलिए शामिल नहीं हुए क्योंकि लेनिन द्वारा कही गई बात उनको अच्छी तरह से याद थी। लेनिन ने यह बताया कि जो देश गुलाम है वहाँ के कम्युनिस्ट को हर जो ना हरगिज वहाँ की आज़ादी आज़ादी की लड़ाई से अपने जो ना लड़ाई से अपने को अलग नहीं रखना चाहिए। तो इस प्रकार से होगा। और आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, और देखिएगा लड़ाई का नेतृत्व भले ही पूंजीपतियों के साथ में हो, फिर भी कम्युनिस्ट को अपना अलग रहना चाहिए, इसलिए वे कम्युनिस्ट पार्टी में क्या हुए, शामिल नहीं हुए। तो इस प्रकार से इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा। और प्यारे बच्चों अगर आप लोग न्यू हमारे चैनल पे आए तो मैं आपको बता दूं इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा, मैं आपको बिल्कुल बता देता हूँ। पीडीएफ आपको प्यारे बच्चों जो है ना इस नंबर पर मिलेगा अंठानवे तीन सौ पचपन, और इसके बाद जो है ना प्यारे बच्चों सोलह सात सौ दस पर आपको क्या करना है, सर क्लास ट्वेल्थ लिख करके भेजना, आपका जो भी सब्जेक्ट का भेज देना, मैं आपको बिल्कुल जो है ना वहाँ पर ग्रुप में ऐड कर दूंगा और नोट्स मिलेगा। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी व्हाट्सएप ग्रुप टेलीग्राम ग्रुप दोनों का लिंक है, तो आप जाकर के ज्वाइन कर सकते हो। और टेलीग्राम ग्रुप पर जाकर के जो चैनल का नाम है Mithun Study Centre, टेलीग्राम में जाकर सर्च करना, वहाँ पे ग्रुप आएगा, उसमें दस हज़ार प्लस स्टूडेंट होगा, तो उससे आप लोग ज्वाइन कर लेना, उसमें भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। कोई भी दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, मैं आपको कमेंट में ही रिप्लाई दे दूंगा, ठीक है। अब चलिए थ्योरी आपका कंप्लीट हो चुका है ना, साथ में आपका पाँच नंबर वाला कंप्लीट हो गया, साथ में इंट्रोडक्शन कंप्लीट हुआ। अब ऑब्जेक्टिव प्रश्न को कर लेते हैं, थोड़ा फास्ट कर रहे हैं क्योंकि लंबा क्लास हम नहीं लेना चाहते हैं और आप लोगों का टाइम भी बचत हो। तो चलिए ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखिए। ऑब्जेक्टिव में पहला प्रश्न यहाँ पर बोला गया जयप्रकाश नारायण का जन्म कब हुआ, तो मैंने बता दिया आपको ग्यारह अक्टूबर उन्नीस सौ दो को, ठीक है। और देखिए दो नंबर क्वेश्चन है कि जयप्रकाश नारायण का निधन कब हुआ, तो उनका निधन हुआ दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को, ठीक है। अगली क्वेश्चन है कि जयप्रकाश नारायण का जन्म स्थान क्या है, तो बिल्कुल मैंने बताया सीता जो ना सीताब दिया नाम सीताब दियारा नामक एक गांव था और उत्तर प्रदेश के बलिया जिला में पड़ता है, जो कि उत्तर प्रदेश के बलिया में पड़ता है और बिहार के सारण में भी पड़ता है, क्योंकि पहले के टाइम में जो है ना प्यारे बच्चों इसी प्रकार से पड़ता था, ठीक है। क्या होता है कि बलिया जिला जो है और सारण जिला दोनों सटा हुआ है, दोनों का क्षेत्र सटा हुआ है, इस कारण से इस प्रकार से कहा जाता है, तो आप ये ध्यान रखना, मैंने पहले ही समझा दिया, ठीक है। चार नंबर क्वेश्चन है कि जयप्रकाश नारायण के बचपन का क्या नाम है, तो उनका नाम है बाउल, ठीक है। तो इस प्रकार से ध्यान रखिएगा। आगे चलिए, आगे पांच नंबर क्वेश्चन आपसे जो बोला जा रहा है प्रश्न की जयप्रकाश नारायण को लोग क्या कहते थे, तो लोकनायक कहते थे। क्या कहते थे? लोकनायक कहते थे, तो ये भी आपको ध्यान रखना। आगे चलिए, आगे क्वेश्चन आपसे बोला गया कि बिहार के छात्र आंदोलन का जेपी ने कब जो है ना नेतृत्व किया, तो उन्नीस सौ चौहत्तर में। कब किया? उन्नीस सौ चौहत्तर में। आगे बढ़ते हैं, आगे आप लोग सात नंबर क्वेश्चन को देखेंगे तो ये बोला गया जो ना रिएक्स्ट्रक्शन है ना रिएक्स्ट्रक्शन ऑफ इंडियन पॉलिटी जो पुस्तक है, इसका लेखक कौन है? तो मैंने अभी पहले ही बताया था कि जयप्रकाश नारायण लिखे हैं, तो इसका करेक्ट आंसर जयप्रकाश नारायण हो जाएगा। आगे आप लोग देखेंगे प्यारे बच्चों, तो आगे क्वेश्चन है कि जयप्रकाश नारायण को कौन सा पुरस्कार मिला था? तो याद रखना है मैग्सेसे सम्मान एवं भारत रत्न दोनों प्रकार का मिला था। आगे बढ़ते हैं, आगे आप लोग देखेंगे तो आगे क्वेश्चन बोला गया कि संपूर्ण क्रांति वाला पाठ भाषण के किस रूप में गांधी मैदान में जेपी ने कब जो है ना दिया था, यानी कि कौन? तो जयप्रकाश नारायण ने, ठीक है। इनका शॉर्ट नाम होता है जेपी का मतलब जयप्रकाश नारायण, ठीक है। तो बिल्कुल पांच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को उन्होंने दिया था। आगे क्वेश्चन बनता है कि जयप्रकाश नारायण किस प्रकार के विचारक थे? तो याद रखिएगा समाजवादी वो विचारक रखते थे, तो इस प्रकार से ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन ग्यारह नंबर है कि जयप्रकाश नारायण ने युवकों के संघर्ष के नेतृत्व किया, छात्रों के आंदोलनों को वाणी देने के लिए जो ना कौन सी जो ना समिति बनाई? तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा छात्र संघ समिति। आगे देखिए बारह नंबर क्वेश्चन है जयप्रकाश नारायण कब मार्क्सवादी बन गए थे? तो उन्नीस सौ चौबीस में बन गए थे, ये ध्यान रखना। आगे क्वेश्चन है कि जयप्रकाश नारायण की पत्नी का क्या नाम था? तो बिल्कुल प्रभावती देवी था, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन चौदह नंबर की जयप्रकाश नारायण के माता और पिता का क्या नाम था? तो माता का जो नाम था प्यारे बच्चों ये था जो ना फूल रानी, और पिता का जो नाम था ये था याद रखिएगा हर्षु दयाल, ठीक है। तो इस प्रकार से ध्यान रखिए। आगे देखिए क्वेश्चन पंद्रह है कि किसने लिखा है, किसने लिखा है कि किसने लिखा है जयप्र जो ना जयप्रकाश वह नाम है वह नाम है जिसे इतिहासकार जो ना इतिहास समझदार देता है। अब जो ना इस प्रकार से सुनिए फिर से, देखिए किसने लिखा है, किसने लिखा, ये लिखा गया है कि हे जयप्रकाश वह नाम है जिसे इतिहास समा जो ना समादार देता है, बढ़कर जिसके जो ना पद चिन्हों पर उर पर अंकित जो ना कर लेता है। ये किनका कहना, तो ये किसने लिखा था? तो जो ना राष्ट्रकवि दिनकर जी ने लिखा था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन है सोलह में कि जयप्रकाश नारायण को किसका जो ना दलाल कहा गया है? तो बिल्कुल अमेरिका का दलाल, आपको ये याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन यहाँ पर बोला गया सत्रह नंबर की जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न की उपाधि कब मिला था? तो उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में, तो ऑप्शन आपको ये ध्यान रखना है। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, जयप्रकाश नारायण के स्वास्थ्य पर जो ना निगरानी रखने वाले जो ना डॉक्टर कौन सा था? तो बिल्कुल याद रखिएगा डॉक्टर रहमान था। कौन था? डॉक्टर रहमान था। आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोग देखेंगे क्वेश्चन है कि लेनिन की मृत्यु कभी, तो उन्नीस सौ चौबीस ईस्वी में। आगे क्वेश्चन है कि प्रजा जो ना सोशलिस्ट पार्टी का गठन कब हुआ? तो उन्नीस सौ बावन में, ये आपको ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं। आगे आप लोग देखेंगे तो इक्कीस नंबर की जयप्रकाश जो ना जयप्रकाश जी को किसका भाषण सुनकर जो ना अमेरिका अमेरिका में पर, जो ना प्रेरणा मिला, किनका भाषण सुनकर उनको अमेरिका में प्रेरणा मिला था? तो बिल्कुल स्वामी सत्यदेव जी का, ठीक है। चलिए और आगे बढ़ते हैं। आगे देखेंगे तो आप लोग बाईस नंबर की वरेन ऑफ बॉम्बे कहा जाता है, किसको कहा जाता है वरेन ऑफ बॉम्बे? तो बिल्कुल उमाशंकर दीक्षित को, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे देखिएगा तो क्वेश्चन बोला कि अपना देश जो ना पिछड़ा हुआ है, पिछड़ा हुआ है, बावजूद इसके हमने लोकतंत्र की स्थापना की, ये किनका कहना था? तो ये कहना था प्यारे बच्चों संपूर्ण क्रांति पार्ट में कही गई है, ठीक है, संपूर्ण क्रांति पार्ट में। चलिए आगे देखते हैं यहाँ पर देखिए चौबीस नंबर क्वेश्चन की दल विहीन लोकतंत्र किसके जो ना मूल उद्देश्य में, तो बिल्कुल मार्क्सवाद और जो ना लेनिनवाद का। आगे बढ़ते हैं, आगे आप लोग पच्चीस नंबर देखेंगे दल विहीन लोकतंत्र किस पर जो ना किस विचार का मुख्य राजनीतिक सिद्धांत है, तो बिल्कुल याद रखिए सर्वोदय का विचार, सर्वोदय विचार का। तो प्यारे बच्चों मैंने आपको थ्योरी के साथ में जो ना थ्योरी के साथ में जो आपका पांच मार्क्स का क्वेश्चन है, साथ में ऑब्जेक्टिव है, साथ में प्यारे बच्चों मैंने इंट्रोडक्शन जो है सारा सोचो एक ही वीडियो में कंप्लीट करवा दिया। और पीछे के वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो पहला चैप्टर का दूसरा चैप्टर का मैंने वीडियो डाल दिया है। मैं प्लेयर लिस्ट बना दूंगा, प्लेयर लिस्ट में जाएंगे तो वहां पर भी आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और हिंदी का हम लोग पहला चैप्टर कंप्लीट करवा चुके हैं पूरा, और हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे दूसरा चैप्टर का, ठीक है। और प्यारे बच्चों साइंस आर्ट्स जो भी सब्जेक्ट है ना, साइंस वाले बच्चों के लिए सारे सब्जेक्ट का क्लास होगा, आर्ट्स वाले बच्चों के लिए भी। अभी जो एग्जाम आपका चल रहा है मंथली प्यारे बच्चों, मंथली नहीं फाइनल एग्जाम इलेवंथ का, ये जैसे ही कंप्लीट होगा बिल्कुल हम स्टार्ट कर देंगे, ठीक है, स्टार्ट कर देंगे। और आपका टाइम एक्चुअल में हम लोग बता देंगे, साइंस का अलग आर्ट्स का अलग। और जो आठ बजे रात में आपका क्लास चलता है प्यारे बच्चों जो ना हिंदी प्लस में इंग्लिश का, ये हमेशा चलता रहेगा, ठीक है। आप लोग चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए, और कैसा लगा क्लास जरूर बताइए, और वीडियो को प्यारे बच्चों आप अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।